बिहार विधान सभाध है अक्ष दजय कुमार सुधा ने बड़ा बयान दिया है उन्होंने कहा कि 23 मार्च को हुए हंगामे में शामिल तमाम विधायकों पर कड़ी कारवाई की जाएगी आपको बता दे कि 23 मार्च को 33 आदम ने अपने समर्थकों के साथ विधान सभाध का घ में भी जम कर हंगामा किया विधान सभाध को उनके चेंबर के बाहर बंधक बना लिया और जब हटाने की कोशिश के गही उन तमाम विधायकों को तो उन्होंने जम कर हंगामा किया और पुलस पर बदसलुकी का आरोप लगाया था शदन अपनी गरिमा की अनुकूल अच्छे कार्ज करने वाले हमारे शेकेट्टी और जो भी पदादिकारी और करमचारी है उनको भी शम्मानित करेंगे और इसकी गरिमा को जिन लोगों के दौरा कलंकित किया गया है आचार समीती उसको देखेगी उस पर एक्षन लेगी प्रकिरिया दीन अच्छे और इसके प्रबदीक जानकारी के लिए समधाता राजीव कमल है फूलाइन पर राजीव बिधान सभाध्यक्ष ने क्या कुछ कहा यह पूरी जानकारी चाहेंगे आपसे बिधान पर आज बिधान सभा में सचीव विजे सिनहा आज रिटायर हो देखे इस मौके पर आज उनको सम्मारिक किया गया उनको वो रिटायर हना तो इसके एक बैठ्ष रखी गई थी उसके बैठ्ष कर रहे थे उपर अध्यक्ष भी महिसर हजारी वहां मुझूद आज जो भी हमारे अच्छे विधान समा में कौैर रहे हैं वा गारिक्स माझी हो लिखान समा के जा पत्रकाने दिए कर वंयख बहुत एधिषासी काम की हुआ है लेकिन आगर जो भी इसमें तंकीत दिया कि अगर जो भी विजान समागी दरिमा को गिराथा है कलंसित करता है उससे करवाई उचित की जाएगी लेकिन एक लिजान समने की अगरे ऑगर परतिकश् content समने आई ईतीन का जिह द fibre बुलिए केरिके मिजान समय बैकिन ली एक छविजान दुद करियेन के लिए और विजान सम्द्चыми दरेएं इसको मामले को देख रही है और जो भी इसमें उचित करवाई होगी उससे जानकारी है किन-किन विदायकों पर कारवाई होगी? क्या इसकी जानकारी है आपके बारस? जानकारी के लिए शुक्रिया आपके बता दे कि विदान सभा देक्च विजय कुमार सुधा ने एक बड़ा बयान देकर एक बार फिर से राजनिती तेज कर दी है राजनितिक हलकों से बयान बाजी का दौर शुरू होने वालोंने कहा कि तेज मार्ज को जो हंगामा हुआ था विदान सभा में उस पर जो सामिल थे विदायक बक्ष पाटियों के दौरा उन पर कड़ी कारवाई की बात उनने कही है